नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Natural Gas MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने नेचुरल, Natural Gas MCX का चार्ट है, जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और पिछले पूरे हफ्ते जिस तरीके की मूवमेंट रही है इसमें, उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में कौन से प्राइस लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं और उन्हें देखते हुए हमारा क्या व्यू बनता है, हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Natural Gas MCX का चार्ट। दोस्तों, यहाँ हमने देखा Natural Gas के प्राइसेस में एक करेक्शन आई और नीचे यहाँ पर काफ़ी देर तक मार्केट सस्टेन करता रहा और यहाँ से रिकवरी आनी शुरू हुई, काफ़ी ऊपर के प्राइसेस टच किए, फिर करेक्शन, फिर एक, एक और रिकवरी जिसमें ये वाला हाई भी ब्रेक हुआ और मार्केट ने यहाँ से थोड़ा सा नीचे आकर अपना लास्ट ट्रेडिंग प्राइस 214.10 पे किया और मार्केट क्लोज हो गया। Natural Gas में अभी तक जिस तरीके का एक ट्रेंड चल रहा है, इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो हमें ध्यान रखने वाली चीज़ है वो एक ही है, बेस प्राइस इसने अपना बना, बना रखा है 200 पे और ऊपर में एक क्लोजिंग, अ, प्राइस अगर हम देखें तो 216 के ऊपर मार्केट ने अभी तक क्लोजिंग नहीं दी है। उसके बिल्कुल, अ, नियरेस्ट पॉइंट पे मार्केट ने क्लोजिंग दी है 215.90 पे। अ, लास्ट ट्रेडिंग डे पे भी हमने ये देखा 215.40 पे मार्केट क्लोज हुआ है। यहाँ एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ और ये है, ये तो सबसे पहली चीज़ है कि बेस प्राइस 200 है, 200 जैसे ही ब्रेक होगा उसके बाद तो फिर सस्टेन होने का भी टाइम, अ, वेट नहीं करना, सीधा मार्केट में एक क्रैकडाउन आ जाएगा और काफ़ी नीचे की तरफ मार्केट जाने लग जाएगा। तो 200 के बेस प्राइस को पहली चीज़ के आप ध्यान रखें, बहुत इंपॉर्टेंट प्राइस है अभी। दूसरी चीज़ कि मार्केट में जब तक वो प्राइस ब्रेक नहीं होता, सेलिंग का एक व्यू लेके चलना, मतलब इंट्राडे में तो कुछ लेवल्स हमारे ऐसे होते हैं कि ऊपर भी जा रहा है मार्केट, नीचे भी जा रहा है, उसी चीज़ में अभी मार्केट एक कंसोलिडेशन में फेज में लगा हुआ है, अ, ऊपर में ब्रेकआउट नहीं दिया है ठीक से, नीचे में सपोर्ट बहुत स्ट्रांगली लिया हुआ है, इस रेंज के बीच में ट्रेड कर रहा है। 214.10 लास्ट ट्रेडिंग प्राइस रहा और उसके बाद जब मार्केट क्लोज हो गया, हमारा MCX क्लोज हो गया, नाइमेक्स में जो, अ, ट्रेडिंग है वो कंटिन्यू रहती है, वहाँ पर हमने देखा कि यहाँ से भी थोड़ा सा और नीचे आके, मतलब, अ, अगर बात करें तो लगभग 210 या 11 के आसपास का एक प्राइस मेरे ख्याल से बनेगा जहाँ पर मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है। तो एक चीज़ ज़रूर है कि मार्केट में स्ट्रेंथ बनी हुई है, नीचे में ब्रेकडाउन नहीं आ रहा है और उस रेंज को होल्ड किया हुआ है। और अगर सिर्फ Natural Gas MCX की हम बात करें तो जो स्ट्रेंथ है वो अभी तक कंटिन्यू है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक बार पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो धीरे धीरे मार्केट में एक करेक्शन आई, यहाँ से एक रिकवरी, ऊपर के प्राइसेस, फिर वहाँ से एक करेक्शन, फिर रिकवरी, फिर करेक्शन, फिर रिकवरी। डायरेक्शन नहीं है, स्ट्रेंथ है। डायरेक्शन तब होती है अगर मार्केट कंटिन्यूस एक के बाद एक प्राइस लगाता रहता है, चाहे ऊपर में या नीचे में। अभी कंसोलिडेशन है विद सम स्ट्रेंथ। दो सौ रुपये का जो बेस लेवल इसने बनाया हुआ है, आ, उसे उसके पास इसने यहाँ पर पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे अभी नज़र नहीं आ रहा है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं, वहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, मार्केट ऊपर गया, यहाँ से नीचे आया, टू हंड्रेड ऊपर गया, फिर नीचे आया, एग्जैक्ट सेम लेवल। ये डबल बॉटम का एक इसने ये फॉर्मेशन बनाया जो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है किसी भी Trading Strategy में। ऊपर में यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर ये प्राइस लेवल ऊपर में भी रेजिस्टेंस शो कर रहे हैं। सिर्फ एक ही चीज़ इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है कि जो इसने 216 का जो लेवल ब्रेक किया हुआ है, क्लोजिंग उसके ऊपर नहीं दे पा रहा, वो एक साइन इसमें थोड़ी सी स्ट्रेंथ इंडिकेट कर रहा है। ऊपर में हालांकि अभी तक हमें एक जो ट्रेंड हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो देखने को नहीं मिला है, पर जब तक 200 का लेवल नीचे में ब्रेक नहीं होगा, जो व्यू है वो कंप्लीटली डाउन साइड का लेना वो बहुत ज़्यादा गलत रहेगा। प्राइसेस ऊपर सस्टेन कर रहे हैं, ओपनिंग ज़रूर ये मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मंडे को नीचे में हो सकती है, पर जब तक 200 का लेवल ब्रेक नहीं होता, उससे पहले भी एक प्राइस लेवल है उसकी भी हम बात करेंगे। तो यहाँ से मार्केट ऊपर आया, यहाँ भी सस्टेन नहीं किया, नीचे से फिर रिकवरी दिखाने की कोशिश की, यहाँ पर भी अभी हम देख रहे हैं कि सस्टेन नहीं करा क्योंकि नाइमैक्स में जो क्लोजिंग है वो काफ़ी नीचे हुई है, वो 211 के आसपास का कुछ लेवल रहेगा, वहाँ पर मार्केट ने अपनी क्लोजिंग दिखाई है। तो कहीं ना कहीं ऊपर में सेलिंग, नीचे में बाइंग, और इस रेंज के बीच में अभी इसने अपने प्राइसेस को होल्ड किया हुआ है। ऐसे में सिर्फ एक ही तरीका होता है ट्रेड करने का कि जब अपने सपोर्ट प्राइस के पास मार्केट जा रहा हो वहाँ पर, आ, ये मैं पहले भी ऐसे बता चुका हूँ, पर इस स्ट्रेटेजी को मैं थोड़ा इतना सपोर्ट नहीं करता। मार्केट ऊपर गया, यहाँ का आपने ऑलरेडी एक स्टॉप लॉस लगाया हुआ है, ये ठीक है, यहाँ पर यहाँ का स्टॉप लॉस लगाया, मार्केट ऊपर गया, यहाँ पर सेल कर दिया, स्टॉप लॉस हमारा लगाया हुआ है, यहाँ से नीचे आया, फिर यहाँ बाय कर लिया, फिर यहाँ से ऊपर गया सेल कर दिया, यहाँ नीचे गया बाय कर लिया। तो जब तक ये इस कंसोलिडेशन रेंज में बना रहेगा किसी भी किसी भी स्क्रिप्ट का चार्ट ले लीजिए, जब तक वो उस कंसोलिडेशन में बनी रहेगी वो स्क्रिप्ट, तब तक आ, आप नीचे में बाइंग ऊपर में सेलिंग की स्ट्रेटेजी को चला के रख सकते हैं। जैसे ही एक ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन मिलेगा उस स्क्रिप्ट को, उस पर्टिकुलर स्क्रिप्ट को, उसमें एक तेज़ी आ जाएगी या फिर मंदी आ जाएगी, जब उसके बाद आपको इस स्ट्रेटेजी से बिल्कुल बाहर निकल जाना होगा और फिर आपको एक ट्रेड में एंटर करना होगा जिसमें आप कैरी ओवर भी पोजीशन ले सकते हैं, या एक ट्रेंड आपको जब मिल जाता है तो आपकी कोशिश ही रहती है कि फिर आप दोनों साइड के ट्रेड आप नहीं लेंगे। नीचे आएगा मार्केट, वहाँ से टर्न ले रहा होगा तो बाइंग करेंगे, ऊपर जाएगा वहाँ से टर्न ले रहा होगा तो सेलिंग करेंगे। मतलब यहाँ से मार्केट ने ब्रेकआउट दिखाया तो आप बाइंग के ही ट्रेड लेंगे, लॉन्ग पोजीशंस ही लेंगे। मार्केट थोड़ा सा नीचे आ रहा है, यहाँ से फिर रिकवरी दिखा रहा है, फिर आप लॉन्ग पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं, या फिर ऑलरेडी अगर होल्ड की हुई हो तो उसे कंटिन्यू रख सकते हैं। इस तरीके से आप ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ पर जो रेंज बनी हुई है, एक तो क्लोजिंग प्राइस की रेंज है 216 और बेस प्राइस है 200। इस रेंज में अभी मार्केट ट्रेड कर रहा है। 216 के ऊपर जैसे ही मंडे को अगर थोड़ी सी भी स्ट्रेंथ बननी शुरू हुई तो 216 के ऊपर मार्केट ज़रूर क्लोज हो जाएगा, क्योंकि MCX पे काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग इसने होल्डिंग दिखाई है प्राइसेस में। पर नाइमेक्स पे इसका थोड़ा सा हमें एक प्रेशर में नज़र आया, जिस वजह से प्राइसेस जो है वहाँ पर नी, नीचे चले गए। तो 216 के ऊपर मार्केट का क्लोज होना ये इंडिकेट कर देगा, फिर आप सेलिंग नहीं, फिर आप तो कंप्लीटली एक लॉन्ग पोजीशन लेके चलेंगे। 200 के ब्रेक करते ही मार्केट में जो, जो सेलिंग है वो काफ़ी स्पीड से आ सकती है। 190 के टारगेट मोस्ट पॉसिबल अचीव हो जाएंगे। 190 के भी नीचे 185 तक के फिर टारगेट लेवल्स नज़र आ रहे हैं। दूसरी चीज़, 200 के ब्रेक होते ही मार्केट में जो करेक्शन आएगी वो काफ़ी स्पीड से आने वाली है। ठीक है, तो इस लेवल को, इस प्राइस लेवल को आप लाइटली ना लें, जब तक इस रेंज में थोड़ा सा ध्यान रखिए। और बल्कि मैं, मेरा सबसे बेस्ट जो मैं समझता हूँ कि क्या स्ट्रेटेजी रह सकती है, जब तक इस रेंज में है आप ट्रेड मत कीजिए। पर वही है, डेली ट्रेडर है, कैसे रुक जाए वो थोड़ा सा सबसे मुश्किल काम है हमारे लिए। मोबाइल के बिना भी रुक जाएंगे पर ट्रेडिंग के बिना नहीं रुक पाएंगे। तो 200 जब तक ब्रेक नहीं होता, आप या तो वेट कीजिए 200 ब्रेक को, उसी दिन ट्रेड लेंगे। कम से कम ये ज़रूर रहेगा कि जो ज़्यादा पॉसिबिलिटी वाली ट्रेड है जिसमें हमें प्रॉफिट होगा ही होगा, वो हम लेने की कोशिश करें। वरना इंट्राडे में आ, ऐसा कभी नहीं हो सकता कि आपको रोज़ प्रॉफिट हो। कई ट्रेडर्स ऐसे बोलते हैं कि मैं डेली के 200 कमा लूँगा, डेली के 1000 कमा लूँगा। कोई ट्रेडर ऐसा नहीं है जो डेली का एक रुपये की भी श्योरिटी दे सके और एक रुपये रोज़ का कमा के दिखा दे।
ठीक है, तो एक इस तरीके का ट्रेंड अभी हमें नज़र आ रहा है। और थोड़ा सा आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ पर हमने देखा मार्केट इस तरीके से एक डाउन ट्रेंड में बना रहा, ऊपर आया, फिर से करेक्शन, यहाँ से फिर अप ट्रेंड में स्टार्ट किया। और ये कुछ टाइम से आप ये पैटर्न पैटर्न देख रहे हैं, ये एक रेंज है जिसके बीच में अभी ये ट्रेड कर रहा है। बहुत स्ट्रॉन्ग रेंज, स्ट्रांगली होल्ड किया हुआ है प्राइसेस को। इसके ऊपर क्लोजिंग जो इसने अपना हाईएस्ट लेवल बना दिया है, इसके ऊपर मंडे की क्लोजिंग पूरे हफ्ते इसमें एक अप ट्रेंड रख सकती है। और, और कौन सा प्राइस हमें ध्यान रखना है उस पर भी बात करेंगे। और आगे चलते हैं, एक बार डेली चार्ट्स पर नज़र डाल लें। मार्केट में slightly down trend, consolidation in a wide range, फिर एक अप ट्रेंड, करेक्शन, ऊपर जाना शुरू हुआ, ऊपर से फिर एक जिगजैग पैटर्न में मार्केट नीचे, फिर जिगजैग पैटर्न में ऊपर, और अभी ये एक वाइड रेंज में कंसोलिडेशन। यहाँ अगर हम देखें तो यहाँ पर हमें ये चीज़ ज़रूर लग रही है कि ऊपर में क्लोजिंग होना बहुत ईजी रहेगा, क्योंकि मार्केट ने जिस तरीके से ये स्ट्रेंथ दिखाई है 215.30 पे, इसके ऊपर क्लोज होना मंडे को बहुत ईजी रहेगा। पर क्योंकि अभी तक हमने ऐसा नहीं देखा कि 216 के ऊपर मार्केट क्लोज हो रहा हो, तो एक्सपेक्टेशन ये ज़रूर है कि शायद मंडे को ऊपर क्लोज हो जाए और उसके बाद एक वन साइडेड व्यू हमारा बन जाएगा कि अब स्ट्रेंथ है, लॉन्ग पोजीशन ही लेके चलो। अभी भी लॉन्ग पोजीशन की ही एक व्यू रिकमेंड कर रहे हैं जब तक ये इस प्राइस को ब्रेक नहीं करता। ठीक है, वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू हमें नज़र आ रहा है। एक घंटे के टाइम फ्रेम पे अगर मैं बात करूँ तो एक इंपॉर्टेंट प्राइस है इस time two hundred six point five zero, but again इसके मेरे ख्याल से ये इसका लो हो गया है, लो के आसपास ही है। इसके ब्रेक होते ही 200 पे एक स्ट्रॉन्ग वेरी मेजर सपोर्ट इसे मिला हुआ है। यहाँ पर सेल करने के बाद यहाँ पर इसका नेक्स्ट लेवल है। बीच में 2-3 रुपए के लिए अगर मार्केट ने अपने आप को होल्ड कर लिया तो फिर से एक सिचुएशन जो है वो एक रिस्क में आ जाएगी कि आप क्या करें, एग्जिट कर जाएं या वेट करें। तो इसलिए ये प्राइस लेवल ज़रूर है, पर ये इंट्राडे ये उस रेंज के बीच में है जो रेंज अभी तक Natural Gas ने दिखाई हुई है। तो उसके ब्रेक होने का वेट करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ज़्यादा सेफ रहेगा। इस रेंज के बीच में है तो आ, मतलब 200 से दो सौ छः रुपये पचास पैसे के बीच में है, तो मैं ये रिकमेंड करूँगा कि आप सिर्फ उसे ट्रैक कीजिए, या फिर आप अगर आ, एक बारी में पाँच छः लॉट में अगर आप ट्रेड करते हैं तो एक या दो लॉट में आप यहाँ पर सेलिंग कर सकते हैं with a reasonable stop loss, जहाँ पर स्टॉप लॉस होना चाहिए उस टाइम, उस सेलिंग के टाइम पर। ठीक है, दूसरी चीज़ हम क्या कर सकते हैं, ऊपर में एक लेवल है इंट्राडे की, मैं, ये मैं बात कर रहा हूँ, मैं क्लोजिंग की बात नहीं कर रहा। ऊपर में है दो सौ सत्रह रुपये पचास पैसे, यहाँ पर ये प्राइस ब्रेक होगा तो आप इंट्राडे के लिए लॉन्ग पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं। बट अगेन ऊपर में 222-23 का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल अभी तक इसने बना रखा है, तो वहाँ से अगर सेलिंग आती है तो फिर वही चीज़ रहेगी कि मार्केट की क्लोजिंग कहाँ हो रही है उस पर डिपेंड करेगा कि हमारा आगे का क्या व्यू है। अगर हम, मुझे लगता नहीं है कि ये टाइम बहुत ज़्यादा दिनों तक अब कंटिन्यू रहने वाला है। मंडे या मैक्सिमम ट्यूसडे एक क्लैरिटी चार्ट्स पर बहुत जल्दी आ जाएगी कि नीचे में अगर ब्रेकडाउन देना है तो मार्केट नीचे को एक प्राइस को ब्रेक कर चुका होगा 200 को, या फिर ऊपर में अगर होना है तो क्लोजिंग जो है वो ऊपर की साइड पे हो चुकी होगी। इस रेंज के बीच में अब इसका ज़्यादा टाइम तक होल्ड करना वो काफ़ी ज़्यादा मुझे मुश्किल लग रहा है। तो ये कुछ लेवल हैं जो हमें ध्यान में रखने हैं। 200 के ब्रेक होते ही मार्केट में जो करेक्शन है, मैं आपसे फिर से बता रहा हूँ, वो बहुत स्पीड से आने वाली है। तो दोस्तों ये था मेरा, और ऊपर में 217 के आसपास भी अगर मार्केट ने क्लोजिंग दिखा दी तो 240 के आसपास तक के हमारे टारगेट लेवल्स नज़र आने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये था मेरा Natural Gas पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report, और हो सके तो मेरे चैनल को ज्वाइन भी करें। धन्यवाद।